राजनांदगांव में लोकसभा का चुनाव होना है। ऐसे चुनाव के वक्त छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पर गंभीर आरोप लगे हैं। भूपेश बघेल राजनांदगांव से कांग्रेस के प्रत्याशी भी हैं। आरोप लगाने वाली कोई और नहीं, खैरागढ़ राजघराने की महारानी Vibha Singh है। Vibha Singh हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं कि आखिर भूपेश बघेल पर क्यों इस तरह के आप आरोप लगा रही हैं।
ये पहली बात तो आ, सर नमस्कार आपको। ये आरोप नहीं है, ये सच है और जो मेरे साथ हुआ है वो मीडिया को मैं पहले भी बताती रही हूँ और ये सच है कि मेरे ऊपर जानलेवा हमला भी हुआ था। और सबसे बड़ी बात है कि तलाकशुदा वाइफ को, राजा साहब के तलाकशुदा वाइफ को ला करके प्रेजेंट पत्नी बता करके भूपेश बघेल जी वोट कलेक्ट कर रहे हैं, अपनी आ, अपनी रणनीति एक तरीके की चला रहे हैं कि वो जीत जाएं। और ये गलत है, मुझे ये गलत लगा कि किसी का आप जिंदा रहते उसका वजूद हटा के किसी के पास वाइफ को ला करके और उनकी आत्मा को भी ठेस पहुंचा रहे हैं और मुझे भी दुखी कर रहे हैं।
आपके कई वीडियो वायरल हुए थे, इसीलिए हमने सोचा कि आपसे ही बात कर लेते हैं कि आखिर क्या है। ये बताइए कि आरोप तो आप लगा रही हैं भूपेश बघेल के ऊपर, लेकिन आप जो है अभी फ़िलहाल तो बीजेपी का प्रचार प्रसार कर रही हैं, यहाँ आई हुई हैं, चुनाव प्रचार में लगी हुई हैं।
नहीं, मैं क्षेत्र में प्रचार करने नहीं गई, मैं तो आ, सिर्फ बताने आई थी मीडिया के थ्रू सबको कि जो हो रहा है गलत हो रहा है। अब भूपेश बघेल जी गलत तरीके से वोट कलेक्ट कर रहे हैं और वो उनकी तलाकशुदा वाइफ को लेकर के, जिन्होंने दूसरी जगह शादी भी कर लिया है, अल-, अल्मोड़ा में नितिन पंत के साथ में वो रहती हैं, उनको लेकर के और राजा साहब की वाइफ, राजा देवव्रत सिंह की वाइफ बता करके वोट मांग रहे हैं वो। तो ये तो एक तो वो महिला का अपमान कर रहे हैं, दूसरा किसी की विधवा महिला का अपमान कर रहे हैं वो, किसी की राजा साहब के देहांत के बाद उनकी वाइफ का अपमान कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि वो किसी Vibha Singh को नहीं जानते। ये बहुत, इससे मैं बहुत हर्ट हुई थी।
कांग्रेस के कई नेता आरोप लगा रहे हैं कि जो देवव्रत सिंह की नहीं रही वो कांग्रेस की कहाँ रहेगी। अभी जब आपके वीडियो वायरल हुए तो इस तरह के आरोप लगे थे।
जो कांग्रेस के नेता ये बोल रहे हैं वो हमको ये बताएं कि जिनको लेकर के भूपेश बघेल जी घूम रहे हैं और पत्नी बता रहे हैं आप, आ, पद्मा पंत को, क्या वो जिनको वो कांग्रेस में लेके घूम रहे हैं, क्या वो देवव्रत सिंह की हैं? अगर भूपेश बघेल जी ये मानते हैं कि वो देवव्रत सिंह की पत्नी है और मैं क्यों नहीं हूँ, क्यों नहीं हुई, मैं देवव्रत सिंह की नहीं थी, ये उन्होंने किस बिना पे बोला है? इसका तो मैं बाकायदा कंप्लेन दूंगी, नोटिस भेजूंगी और मैं ये कोर्ट तक खींचूंगी उनको।
पद्मा सिंह से तो तलाक हो चुका है, ये तो छत्तीसगढ़ की जनता जानती है। फिलहाल जब आ, उनकी डेथ हुई तब तो आप ही उनकी पत्नी थी, अभी भी हैं।
अभी भी हूँ और मेरा उनके साथ ऐसा कोई चीज़ नहीं हुई थी, ऐसी कोई लड़ाई नहीं हुई थी, ऐसा कोई अलगाव नहीं हुआ था। और अगर हुआ था तो कांग्रेस के जिस नेता ने या प्रवक्ता ने ये बोला है उनको कोर्ट में जवाब देना पड़ेगा कि उन्होंने ये शब्द कैसे और किस सबूत पे करा है।
अच्छा, लोकसभा चुनाव का दौर चल रहा है, आपको क्या लगता है कि कौन सी पार्टी है जो महिलाओं के लिए काम करती है? क्योंकि आप तो बीजेपी के लिए काम कर रही हैं।
नहीं, मैं बीजेपी के लिए काम नहीं कर रही हूँ सर, क्योंकि आप अगर देखेंगे, आप पिछले वन ईयर का न्यूज़पेपर लेकर के देख लें या चा, कुछ चैनल्स पे भी देख लें, पोर्टल पे देख लें, मैं लगातार इस बात को उठा रही हूँ। जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तब भी ये बात उठा रही थी कि मेरे साथ गलत हो रहा है, मेरे साथ गलत हो रहा है, मेरी जान को खतरा है, मेरे साथ इधर अटैक हो रहा है, ये चीज़ें हो रही, मेरी कोई सुनवाई नहीं थी। इवन मुझे देवव्रत सिंह की पत्नी बताने से ही मना कर दिया गया। तो जिसने मुझे पत्नी की जगह दी, जिसने मेरे लिए मूर्ति अनावरण के लिए रोका, तो ये तो आपसे भी अगर ये चीज़ हो कि अगर आपकी जो हेल्प करेगा आप बिल्कुल बोलोगे कि हाँ ये चीज़ अच्छी है। और दो
किसने रोका था अनावरण के लिए मूर्ति की?
आ, बिल्कुल बीजेपी की गवर्नमेंट गवर्नमेंट आने के बाद कलेक्टर साहब ने आ, उस पर रोका था आ, मूर्ति अनावरण को, और ये लिखा था कि परिवार से पूरा कंसर्न लेकर के करा जाए और काम कंप्लीट होने के बाद किया जाए।
अच्छा, तो ये बताइए कि आप जब यहाँ पर हैं और भूपेश बघेल पे आरोप लगा रही हैं, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस तो यही कहेगी कि ये आप बीजेपी के लिए काम कर रही हैं, तो उसे कैसे करेंगे?
कांग्रेस ये कहती रहे, कांग्रेस के प्रवक्ता और कुछ नेताओं ने बोला है, लेकिन वो पिछला इतिहास उठा के देखें, पिछले एक साल का मीडिया पे जितने भी मेरे गूगल पे हैं उनको देखें कि यही बात मैं बार-बार कह रही हूँ। इनकी यशोदा जी ने भी तो मुझे पहचानने से मना किया था, तो भी मैंने यही बातें बोली थी जो मैं आज बोल रही हूँ। ये नेच, एक नेचुरल सी बात है कि चुनाव के चार छः दिन पहले इन्होंने मुझे पहचानने से इनकार कर दिया, भूपेश बघेल जी ने, तो मुझे ये बात कहना पड़ रहा है। उसमें बीजेपी और आम आदमी पार्टी और कांग्रेस, बीएसपी, सपा का कोई लेना देना नहीं है। ये मेरे दिल की बात है जो मैं कह रही हूँ।
भूपेश बघेल तो चुनाव प्रचार में जा रहे हैं, तो ये भी कहना है कि देवव्रत हमारे दिल से जुड़े हुए थे, मैं तो उनकी शादी ब्याह में भी गया था।
शादी में तो मेरी भी आए थे, शादी में भूपेश बघेल जी मेरी भी आए थे, लेकिन
लेकिन आपसे वो जुड़ाव नहीं रहा था क्या?
नहीं, वो टाइम के हिसाब से जुड़ाव करते हैं। उनको क्या पता कि वो अपनी पत्नी को भी भूल चुके हों और भी अपने कुछ कर्मियों को भूल चुके हों। लोग मीडिया उनसे एक सवाल करती, सौम्या चौरसिया कौन है, वो उनको भी भूल चुके हों। तो वो शायद उनका मा-, मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। ये मैंने कुछ दिन पहले भी आ, कुछ चैनल्स पे ये बात हुई थी कि वो आ, इतना ज़्यादा घबराए हुए हैं शायद अभी। आ, एक तरफ उनसे सत्ता छिन गई, उन्होंने सोचा था मैं और पीएम सीएम बनूंगा, पाँच साल और रहूँगा, वो सब छिन गया, तो वो थोड़ा सा अभी देखो ना, आप सारे मीडिया वालों को डांट रहे हैं, आईबीसी को डांटा, सभी को, और तो और जहाँ जा रहे हैं वो प्रचार के लिए कोई उनसे पूछ रहा है कि आपका, आप बहुत दिनों बाद आए हैं, आपको मैंने फ़ोन किया था, तो उसको डांट रहे हैं, लोग बता रहे हैं आके। तो वो गलत है कहना कि मैं प्रचार कर रही हूँ, मैं प्रचार नहीं कर रही हूँ। मुझे जो अच्छा लग रहा है, जो मुझे ठीक लग रहा है, वो मैं कर रही हूँ। जैसे एक आदमी बताता है कि वो डॉक्टर अच्छा है, वो डॉक्टर नहीं अच्छा है, उसकी मेडिसिन अच्छी है, तो उस तरीके से है बात। ये कोई पार्टी मैंने ज्वाइन, अगर ऐसा होता तो मैं पार्टी ज्वाइन करती पहले, फिर ये काम करती। तो मैंने
तो भूपेश बघेल के खिलाफ ये लड़ाई जारी रहेगी क्या?
बिल्कुल जारी रहेगी। भूपेश बघेल के खिलाफ, यशोदा वर्मा के खिलाफ और जो कांग्रेस के नेता इस तरह की टिप्पणी कर रहे हैं उनके खिलाफ मैं अब इसके बाद मैं एप्लीकेशन दूंगी और मैं सीधे सबको कोर्ट ले आऊँगी।
तो बिल्कुल ये हैं Vibha Singh, ये साफ तौर पे आरोप लगा रही हैं भूपेश बघेल के ऊपर, जिस तरह के गंभीर आरोप लगा रही हैं आपने सुना। साथ ही ये कह रही हैं कि लड़ाई जो है लगातार जारी रहेगी। कैमरा पर्सन होरीलाल के साथ जयप्रकाश त्रिपाठी, ABP NEWS, खैरागढ़।